तो दोस्तों आज तारीख हो गई है 27 अगस्त की, साथ ही में दिन है शनिवार का। वहीं अपने देश की हिंदी तिथि है कृष्णा अमावस्या। तो आज दिन भर के मुख्य समाचार और देश दुनिया की ताज़ा खबरें हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं। तो आइए बिना देर किए चलते हैं सीधे पहली बड़ी खबर की तरफ। Gulam Nabi आजाद ने छोड़ी कांग्रेस पार्टी, अब बनाएंगे खुद की नई पार्टी। सोनिया गांधी को लिखे एक पत्र में कहा कि राहुल गांधी को उपाध्यक्ष बनाने से कांग्रेस बर्बाद हुई, चापलूस लोग पार्टी चलाने लगे। जी हाँ, Gulam Nabi आजाद ने बीते शुक्रवार को कांग्रेस पार्टी छोड़ दी। उन्होंने पार्टी के सभी पदों और सदस्यता से इस्तीफा दे दिया। आजाद ने बीते शुक्रवार को यह भी कहा कि वो जल्द ही एक नई पार्टी लॉन्च करेंगे और इसकी पहली यूनिट जम्मू कश्मीर में शुरू की जाएगी। आसान सी भाषा में कहें तो Gulam Nabi आजाद जो अपनी नई पार्टी बनाएंगे तो इसको सबसे पहले जम्मू कश्मीर में लॉन्च करेंगे। जैसा कि अभी हमने आपको बताया कि Gulam Nabi ने कांग्रेस पार्टी छोड़ने के बाद सोनिया गांधी को एक पत्र लिखा। उन्होंने इसी पत्र में बताया कि कांग्रेस पार्टी की बर्बादी के सबसे बड़े जिम्मेदार राहुल गांधी हैं। आइए चलें अगली खबर की तरफ। तीन से पाँच रुपए प्रति किलो दाम बढ़ा सकती हैं पेपर कंपनियां। आने वाले एक सितंबर से लागू होगी ये नई कीमतें। जी हाँ, महंगाई की मार को देखते हुए चीन से इंपोर्ट करने पर ज्यादा फोकस की वजह से अब पेपर कंपनियां अपने दाम बढ़ा सकती हैं। ताजा जानकारी के मुताबिक देश की पेपर इंडस्ट्री आने वाले समय में दाम बढ़ाने का ऐलान कर सकती है। इसका आसान सा मतलब ये हुआ कि आने वाले समय में पेपर या पेपर से बनने वाली जो भी चीजें हैं उनमें से कोई भी चीज महंगी हो सकती है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। Sonali फोगाट को लेकर दो घंटे तक टॉयलेट में रहे आरोपी, गोवा पुलिस ने अभी हाल ही में किए हैं कई बड़े खुलासे। जी हाँ, बीजेपी नेता Sonali फोगाट की मौत को लेकर गोवा पुलिस ने अभी हाल ही में कई बड़े खुलासे किए हैं। गोवा पुलिस के आईजीपी ओमवीर सिंह बिश्नोई ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में Sonali फोगाट की मौत से जुड़े कई रहस्यों से पर्दा उठाया। ओमवीर सिंह ने मीडिया से बातचीत करते हुए बताया कि Sonali फोगाट की मौत की जांच पड़ताल में मिले सबूतों और सीसीटीवी फुटेज से ये मालूम चला है कि सुधीर सांगवान, जो कि Sonali फोगाट का पीए था, Sonali के साथ एक क्लब में पार्टी कर रहे थे। क्लब की एक वीडियो से इस बात का भी पता चला है कि दोनों में से एक व्यक्ति Sonali फोगाट को जबरदस्ती नशीला पदार्थ पिला रहा है। साथ ही ये भी जानकारी दी गई है कि वीडियो को देखने के बाद आरोपियों ने सच उगल दिया है। आरोपियों ने पुलिस को पूछताछ में बताया कि उन्होंने Sonali को एक ड्रिंक में नशीला पदार्थ मिलाकर जबरदस्ती पिलाया था। पुलिस अधिकारी की तरफ से ये भी बताया गया कि आरोपियों द्वारा नशीला पदार्थ पिलाए जाने के बाद Sonali फोगाट अपने ऊपर कंट्रोल नहीं कर पा रही थी, तो ऐसे में दोनों आरोपी उसे टॉयलेट में ले गए और लगभग वहीं पे दो घंटे रहे। दोस्तों आपको बता दें, पुलिस को जो एक क्लब का वीडियो मिला है अब वो सोशल मीडिया पे भी वायरल हो रहा है। तो इस वीडियो की एक छोटी सी झलक आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। साथ ही आपको एक और जानकारी दे दें कि Sonali फोगाट का बीते शुक्रवार को दोपहर करीब बारह बजे हिसार में अंतिम संस्कार कर दिया गया। इस दौरान उनकी बेटी यशोधरा काफी ज्यादा रोती नजर आई। उनके अंतिम संस्कार भी एक वीडियो आया है, इसकी भी एक छोटी सी झलक आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। अगली खबर पे जाने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को लाइक और शेयर कर दें। अगर आप लाइक और शेयर करते हैं तो हमें आपके लिए वीडियो बनाने में और ज्यादा हौसला मिलता है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। सरकार ने विंडोज के लिए जारी की हाई सिक्योरिटी वार्निंग, यूजर से डिवाइस को तुरंत अपडेट करने के लिए कहा है।
जी हाँ, अगर आप विंडो वाले कंप्यूटर का इस्तेमाल कर रहे हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। ताज़ा जानकारी के मुताबिक भारत सरकार ने आपके लिए एक हाई सिक्योरिटी वार्निंग जारी की है। आपको बता दें, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय के तहत Indian computer agency response team ने सभी विंडोज यूजर के लिए एक एडवाइजरी जारी की है, जिसमें कहा गया है कि विंडोज में घुसपैठ हो सकती है, यानी कि जो हैकर हैं वो आपकी जानकारी चोरी करने के लिए, आपका निजी डाटा चोरी करने के लिए हमला कर सकते हैं। इसी की वजह से यूजर को अपने डिवाइस को तुरंत अपडेट कर लेना चाहिए। पुराने वर्जन में कुछ खामी होने की वजह से ऑनलाइन धोखाधड़ी और जुर्म करने वाले यानी कि हैकर आसानी से हमला कर सकते हैं। तो अगर आप विंडोज वाला कंप्यूटर चलाते हैं या लैपटॉप चलाते हैं तो ये खबर आपके लिए बेहद ही महत्वपूर्ण है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। गंगा नदी ने पार किया खतरे का निशान, डूब गए हैं घाट, मंदिर और शमशान। जी हाँ, गंगा नदी का उफान रुकने का नाम नहीं ले रही है। जानकारी के मुताबिक चेतावनी बिंदु 70.26 मीटर पार करने के बाद आधी रात को गंगा ने खतरे का निशान पार कर लिया। ताजा जानकारी के मुताबिक बनारस समेत कई जगहों पर गंगा नदी खतरे के निशान से ऊपर बह रही है। जाहिर बात ऐसा हुआ है भारी बारिश की वजह से। उत्तर प्रदेश में भी कई जगहों के रोडों पर इतना ज्यादा पानी भर गया है कि नाव तक चलने लगी है। दोस्तों आइए आपको अगली खबर में लगे हाथों बताते हैं कि आज 27 अगस्त 2022 को पूरे देश में कैसा रहेगा मौसम का हाल। देखें अपनी स्क्रीन पर। मौसम विभाग ने जारी किया है मौसम का पूर्वानुमान। जी हां, मौसम विभाग के अनुसार अगले 24 घंटे के दौरान अंडमान और निकोबार द्वीप समूह में, साथ ही तमिलनाडु के कुछ हिस्से में, दक्षिणी आंतरिक कर्नाटका में, साथ ही केरल में हल्की से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर भारी बारिश की संभावना है। इसके अलावा भी नागालैंड में, मणिपुर में, मिजोरम में, उप हिमालय पश्चिम बंगाल में, साथ ही सिक्किम के कुछ हिस्सों में बारिश की गतिविधियां तेज हो सकती हैं। इन क्षेत्रों में कहीं-कहीं पे भारी बारिश की चेतावनी है। इसके अलावा भी पूर्व उत्तर भारत में, पश्चिम बंगाल में, बिहार में, झारखंड में, साथ ही उड़ीसा में, मध्य प्रदेश के पूर्वी हिस्सों में, उत्तर प्रदेश के मध्य और पूर्वी हिस्सों में, इसके अलावा उत्तराखंड में, हिमाचल प्रदेश में, साथ ही विदर्भ के भी कुछ हिस्सों में, इसके अलावा भी तेलंगाना में, कर्नाटका में, केरल में, रॉयल सीमा में, आंध्र प्रदेश में और लक्षद्वीप के भी कुछ हिस्सों में आज हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। इसके अलावा भी महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में, जम्मू कश्मीर में, गिलगित बल्तिस्तान में, मुजफ्फराबाद में और लद्दाख में भी हल्की बारिश की संभावना है। इसके अलावा भी पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के दक्षिणी हिस्सों में आज एक दो स्थानों पर हल्की बारिश की संभावना है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। पीएम मोदी फिर बने दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता। अमेरिकी राष्ट्रपति बाइडेन ग्यारहवें और ब्रिटेन के पीएम जॉनसन बीसवें नंबर पर फिसले। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi एक बार फिर दुनिया के सबसे लोकप्रिय नेता चुने गए हैं। अमेरिकी data intelligence firm the Morning Consult के सर्वे के मुताबिक प्रधानमंत्री narendra modi ने अप्रूवल रेटिंग में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन और ऑस्ट्रेलियाई प्रधानमंत्री एंथोनी एल्बेनेस समेत दुनिया के 22 देशों के नेताओं को पीछे छोड़ दिया है। पीएम मोदी की अप्रूवल रेटिंग पचहत्तर फीसदी है। आपको बता दें कि पीएम मोदी पिछले दो साल से लगातार इस रेटिंग में टॉप पर बने हुए हैं। जानकारी के मुताबिक इस लिस्ट में अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडन इकतालीस फीसदी रेटिंग के साथ ग्यारहवें नंबर पर हैं। इस सर्वे के मुताबिक फिलहाल जो दुनिया के टॉप फाइव लीडर्स हैं उनके नाम कुछ इस तरह हैं, जैसे कि पहले नंबर पर है प्रधानमंत्री narendra modi, वहीं दूसरे नंबर पर है मैक्सिको के लीडर लोपेज ओब्राडोर, वहीं तीसरे नंबर पर है ऑस्ट्रेलिया के एंथोनी एल्बेनेस, वहीं चौथे नंबर पर है इटली के मारियो ड्रैगी, वहीं पांचवें नंबर पर है स्विट्जरलैंड के इग्नाजियो कैसिस, आइए चलें अगली खबर की तरफ। पासवर्ड मैनेजर ऐप पर हुआ साइबर अटैक, लास्ट ऐप को किया गया हैक, कंपनी ने खुद दी है इसकी जानकारी। जी हाँ, क्या आप भी अपने पासवर्ड को सेफ या याद रखने के लिए किसी पासवर्ड मैनेजर ऐप का इस्तेमाल करते हैं? अगर हाँ तो जरा संभल जाइए। ताज़ा जानकारी के मुताबिक ऐसी खबर है कि हैकर ने एक ऐसे ही पासवर्ड मैनेजर ऐप पे सेंध मारी है जिसे दुनिया भर के तीन करोड़ से ज्यादा लोग इस्तेमाल करते हैं। तो इस पासवर्ड मैनेजर ऐप का नाम है लास्ट पास। ऐप के हैक होने की जानकारी कंपनी ने खुद दी है। हालांकि बीते गुरुवार को एक ब्लॉग पोस्ट में कंपनी ने दावा किया है कि इस हैकिंग में किसी भी यूजर का पासवर्ड चोरी नहीं हुआ है। साथ ही कंपनी ने यह भी कहा है कि यूजर के पासवर्ड चुराने की हैकर की सारी कोशिशें नाकाम रही हैं। दोस्तों, पासवर्ड को सेफ रखने के दो बड़े ही आसान से टिप्स हैं। पहला तो ये कि जब भी आप किसी महत्वपूर्ण अकाउंट का पासवर्ड बनाएं, जैसे कि बैंकिंग वगैरह का पासवर्ड, तो कोशिश करें कि आपका पासवर्ड ज्यादा से ज्यादा लंबा हो और उसमें सभी तरह के कैरेक्टर इस्तेमाल हो, यानी कि नंबर भी, अल्फाबेट भी, इसके अलावा कुछ स्पेशल कैरेक्टर भी। दूसरी महत्वपूर्ण टिप यह है कि अपने पासवर्ड को सेफ रखने के लिए हमेशा कोशिश करें कि अपने पासवर्ड को अपने मोबाइल या कंप्यूटर में ना रखें, बल्कि कहीं पर लिख के रखें। ऐसे में पासवर्ड के ऑनलाइन चोरी होने का खतरा पूरी तरह से हट जाता है। दोस्तों, अगली खबर के बारे में बताने से पहले आपके लिए एक बड़ा सर्वे और एक बड़ा सवाल, अगर आप इसमें हिस्सा लेते हैं और जवाब देते हैं तो इससे काफी कुछ पता चलेगा। दोस्तों, वीडियो को देखने के बाद आपको इसी वीडियो के नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है कि आप अपने पासवर्ड को सेफ रखने के लिए क्या तरीका इस्तेमाल करते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन या कोई तीसरा ही तरीका। आइए चलें अगली खबर की तरफ। भाईजान यानी सलमान खान के इंडस्ट्री में पूरे हुए चौंतीस साल। सलमान खान ने आने वाली फिल्म किसी का भाई किसी की जानकी की अनाउंसमेंट। इस फिल्म में नजर आएंगे सलमान खान बिल्कुल नए लुक में। इससे जुड़ा एक वीडियो सलमान खान ने शेयर किया है, जिसकी एक छोटी सी झलक आप देख सकते हैं अपनी स्क्रीन पर। यानी कि इस मूवी में आपको सलमान खान इसी लुक में नजर आएंगे। जैसा कि अभी हमने आपको बताया, सलमान खान को बॉलीवुड इंडस्ट्री में चौंतीस साल पूरे हो गए हैं। इसी मौके पर उन्होंने अपनी नई फिल्म, जिसका टाइटल यानी के नाम है किसी का भाई किसी की जान, इसकी अनाउंसमेंट की है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। महज बारह सेकंड में जमींदोज हो जाएंगे सुपर टेक के ट्विन टावर। सीएम योगी ने इससे जुड़े दिए हैं अहम निर्देश। जी हाँ, नोएडा में सुपर टेक कंपनी का ट्विन टावर है, यानी कि एक बड़ी सी बिल्डिंग है। अभी हाल ही में देश के सबसे बड़े कोर्ट यानी कि सुप्रीम कोर्ट ने अवैध काम को लेकर इस बिल्डिंग को तोड़ने के निर्देश दिए हैं। हालांकि ये बिल्डिंग काफी बड़ी है, इसी की वजह से इसको विस्फोटक सामग्री, आसान सी भाषा में कहें तो बम से गिराया जाएगा। जानकारी के मुताबिक धमाके के जरिए इसको तोड़ने की पूरी तैयारी कर ली गई है। बताया गया है इसको तोड़ने के बाद लगभग अस्सी हजार टन मलबा पैदा होगा। जहां ये टावर है वहां के रास्ते इसको विस्फोट करने से पहले बंद कर दिए जाएंगे। जाहिर बात है, जैसे ही इसे तोड़ा जाएगा विस्फोट के जरिए तो उस समय का एक वीडियो भी आएगा, जो कि आपको जल्दी कल या परसों देखने को मिल सकता है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। सौरव गांगुली ने विराट कोहली पे बनाया दबाव, कहा केवल टीम के लिए नहीं बल्कि विराट को अपने लिए भी बनाने होंगे रन। जी हां, भारत और पाकिस्तान की क्रिकेट टीमें एशिया कप में आने वाले 28 अगस्त को आमने सामने होने वाली हैं। इस मुकाबले के दो दिन पहले बीसीसीआई प्रेसिडेंट सौरव गांगुली ने टीम इंडिया के स्टार बल्लेबाज विराट कोहली के ऊपर बड़ा बयान दिया है।
गांगुली ने कहा है कि विराट कोहली को केवल भारतीय टीम के लिए रन बनाने की जरूरत नहीं है, उन्हें अपने लिए भी रन बनाने होंगे। वैसे दोस्तों, आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें, बीते तीन सालों में विराट कोहली की कोई भी अच्छी पारी देखने को नहीं मिली है, यानी कि उन्होंने इंटरनेशनल क्रिकेट में बीते तीन सालों में एक भी शतक नहीं लगाया है। आइए चलें अगली खबर की तरफ। झारखंड के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता हुई रद्द, राज्यपाल ने चुनाव आयोग की सिफारिश पर लिया ये बड़ा फैसला। जी हाँ, झारखंड के सीएम हेमंत सोरेन की विधानसभा की सदस्यता रद्द कर दी गई है। सूत्रों की तरफ से जो जानकारी आई है उसके अनुसार ऑफिस ऑफ प्रॉफिट मामले को लेकर राज्यपाल ने हेमंत सोरेन की विधानसभा सदस्यता रद्द करने की अनुशंसा कर दी है। सोरेन के सीएम रहते हुए खदान लीज का पट्टा लेने के मामले में चुनाव आयोग ने बीते गुरुवार को राज्यपाल से उनकी सदस्यता रद्द करने की सिफारिश की थी। विधानसभा की सदस्यता रद्द होने के बाद ये आशंकाएं जताई जा रही हैं कि वो जल्दी मुख्यमंत्री के पद से इस्तीफा दे सकते हैं। बताया गया है अगर ऐसा होता है तो झारखंड की नई मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना बन सकती हैं। आइए चलें अगली खबर की तरफ। जम्मू कश्मीर की हाईकोर्ट ने नदी मर्ग के नरसंहार केस को फिर खोला। सेना की वर्दी में आए थे आतंकी, नाम पुकारा और चौबीस पंडितों को लाइन में खड़ा करके गोली मार दी। जी हाँ, जम्मू कश्मीर हाईकोर्ट ने पुलवामा के नदी मर्ग में हुए कश्मीरी पंडितों का नरसंहार केस दोबारा खोलने का आदेश दे दिया है। दोस्तों, वैसे आप नहीं जानते हैं तो आपको बता दें कि जम्मू कश्मीर के पुलवामा के नदी मर्ग में तेईस मार्च 2003 की रात को सेना की वर्दी पहनकर आए लश्कर तैयबा के आतंकियों ने 24 कश्मीरी पंडितों को गोली मारकर हत्या कर दी थी। इनमें पुरुषों के अलावा ग्यारह महिलाएं और दो साल का बच्चा भी शामिल था। आइए देखें अगली खबर। पीएम मोदी आज साबरमती रिवर फ्रंट एफओबी का करेंगे लोकार्पण यानी कि उद्घाटन। इस दौरान कच्छ का भी करेंगे दौरा। जी हां, प्रधानमंत्री narendra modi आज शनिवार को गुजरात के साबरमती के एक river front foot over bridge का लोकार्पण करेंगे। अहमदाबाद के प्रसिद्ध पर्यटन स्थल साबरमती रिवर फ्रंट ने भी अपना एक दशक पूरा कर लिया है। पर्यटकों यानी कि घूमने आने वालों के उत्साह को देखते हुए यहाँ एलिस और सरदार पुल के बीच फुट ओवर ब्रिज के रूप में एक नया आकर्षण जोड़ा गया है और ये नया आकर्षण है तीन सौ मीटर का एक पुल जो कि रिवर फ्रंट के पूर्वी और पश्चिमी छोर को जोड़ता है। इसके अलावा प्रधानमंत्री मोदी कल रविवार को कच्छ के अंजार कस्बे में वीर बालक स्मारक का अनावरण करेंगे। आपको बता दें, छब्बीस जनवरी दो हज़ार एक को आए भूकंप में कच्छ के अंजार कस्बे में एक रैली में भाग लेने पहुंचे एक सौ पिचासी स्कूली बच्चे और बीस शिक्षक यहां मलबे में दब गए थे। इस त्रासदी ने पूरी दुनिया को हिलाकर रख दिया था। उन्हीं की याद में एक स्मारक बनाया गया है। तो पीएम मोदी कल रविवार को इसका उद्घाटन करेंगे। तो दोस्तों, आज 27 अगस्त 2022 की यही मुख्य समाचार और बड़ी खबरें थी। उम्मीद करते हैं इससे आपको काफी कुछ जानकारी मिली होगी। हम बस इसके बदले में आपसे बस इतना ही चाहते हैं कि आप इस वीडियो को लाइक कर दें और शेयर कर दें, क्योंकि आपका लाइक और शेयर करना ही होता है हमारी मेहनत का फल। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thanks for watching.